आपके लिए एस सेवन के लिए कुछ इंपोर्टनेट क्वेशन्स टिक करा देता हूं Mathematics Class 9 के लिए Very Important Questions अच्छी तरह Practice करके जाएकर अच्छे Marks लाएंगे बुलकर मैं सौच रहा हूँ उमीद भी कर रहा हूँ कि आप Best Marks लेंगे चलिए अगर अभी तक कोई चैनल को सबस्रेब नहीं किया तो चैनल को सबस्रेब कर ले वीडियो को like और share कर दे क्योंकि इसके बाद previous year के question papers और कुछ expected questions भी मैं upload करने वाला हूँ सबसे पहले हम syllabus चेक करेंगे कितना syllabus रहेगा देखे, syllabus है real number पढ़ना है आपको polynomial side factorization the elements of geometry lines and angles यह आपको पढ़ना है पिर यहाँ से linear equations with two variables six chapter and triangles seventh chapter आपको पढ़ना है और यहाँ से statistics भी आपको पढ़ना है और इतने chapters आपको पढ़ना है यह अच्छी तर आप याद रेखिए तो मैं dear students चलिए है भी हम practice अप्लोड करता हूं important question अभी first chapter में हम जहांगेंगे देखेंगे कौन से important आपके लिए पढ़ने के लिए रहेंगे exercise 1.1 में चेकरेंगे पहले कुछ मिलेगा तो अप्लोड करूगा या नहीं तर एक्सराइज 1.4 पहले ले लेंगे थोड़ा वेज नमबर आगे पिछे इसके अंदर यह देखिए exercise 1.4 में अगर आप practice करना चाहते हैं तो यहाँ पर फूर्थ stars मैंने अल्रड़ी डाल रखा है 6th में 1st bit और यह 8 question very important है आपको पूचेगा यहाँ से 9th में 1st bit और यह 1st bit आपको practice करना है और उसके बाद polynomial second chapter क्यों राएंगे हम और second chapter में अगर exercise 2.1 अगर लेंगे आप तो 2.1 में एक आपको practice करना है exercise 2.1 और यह examples देखिए very important examples है यह examples आपको अच्छे तरह practice करके जाना है और exercise 2.2 में यह question आपको practice करना है और यहाँ से 2nd वाला भी आपको practice करना है 4th में 1st bit 5.6 ते दोनों questions भी आपको लेना है और exercise 1.1 मैंने पहले कहा था कि उल्टे पुल्टे 1.1 में यह 2 questions आपको practice करना है थोड़े आगे पीछे page numbers थोड़ा adjust कर लिजिए 1.2 में यहाँ से 2nd bit है और यहाँ से 8 questions आपको practice करना है चलिए उसके बाद आते हैं next exercise के और exercise 2.3 second question यहाँ से और यहाँ से 4th, 6th और यहाँ से 9 यह question आपको practice करके जाना है exercise 2.4 इस वाले में 3, 6, 8 और 10 यह practice करना है अब next exercise के और हम बढ़ेंगे तो यहाँ पर है 2.5 इस वाले chapter में यहाँ से 3rd bit है 5th का यहाँ से 4th bit लेंगे हम 6th question और उसी तरह यहाँ पर 12th, 13th यहाँ आपको practice करके जाना है the element of geometry इस वाले में आपको यह पढ़ना है equally the element of geometry के इसके यह points आपको पढ़कर जाना है और उसी तरह axioms and postulate यह भी आत करना है आपको और उसी तरह कुछ अगर questions रहेंगे यहाँ से questions देखे यहाँ से 3rd वाला 5th, 8th, 9th and 10th यह question आपको practice करना है next line and angles इस वाले chapter में यहाँ से 2nd question अच्छी तरह practice करना है 4.1 में और उसी तरह next आएंगे हम exercise 4.2 की और यहाँ से यह first question ले लिजिए यहाँ से और यह second bit, third bit यहाँ से यह third question आपको practice करना है अच्छी तरह यहाँ से 6 कर रहेगा next exercise की और आएंगे हम next exercise 4.3 में यहाँ से second वाला और यहाँ से fourth वाला यहाँ से six and seven और यह ninth and tenth यह अच्छी तरह आपको practice करके जाना है यहाँ से 15 और यह 16 यह question आपको practice करकर जाना है next exercise की और आगे बढ़ेंगे 4.4 यहाँ से second bit यहाँ से question number 3 यह question number 5 यहाँ से question number 9 back side में आएंगे तो question number 12 यहाँ से question number 16 next आएंगे उसके बाद there is six chapter आईए कि फिर्स चेप्टर इस बार आपको S7 में नहीं S2 में आएगा linear equations इस वाले में exercise 1 में यहाँ से second वाल आपको practice करना है second question next यहाँ पर six point two में first में first bit यह second second bit है third question पूरा है यह fourth question आपको लेना है यहाँ से five aujourd six भी आपको practice करके लाएं 6.3 यहाँ से आप fourth bit यहाँ से second और यहाँ से third question आपको practice करना है उसके बाद exercise 6.4 में यहां से 2nd और 3rd practice करना है आपको यहां से 8 और 9 आपको practice करना है next 6th exercise 6.5 यह सारे ग्राफ है एक आप अगए काद अगर आप practice कर लेंगे तो आप चल जाएगा next आते हैं triangles इस वाले चैप्टर में यहां से 7th वाइन पॉंट में 1st 3rd और 4th यहां से 6th और यहां से 9th exercise 7.2 में 1st वाला और यहां से 3rd वाला यहां से 5th वाला exercise 7.3 यहां से 2nd और यहां से 5th उसके बाद आते हैं यहां से 9th चैप्टर स्टाटिस्टिक यह वाले चैप्टर में important आपके रहेंगे यहां से 2nd exercise 8 9.1 का और यहां से 5th और उसी तरह यहां से 1st 9.1 यहां से 3rd और यहां से 6th इतने questions आप प्रैक्टिस करके जाएए all the best सभी students उमीद करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा best of luck